हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel best education centre में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं दसवीं क्लास के साइंस के Chapter 3, जो कि केमिस्ट्री यानी रसायन शास्त्र से है, और चैप्टर का नाम है dhatu evam adhatu, और इसके Most Important Objective Questions जो कि हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों यही एक वीडियो है जिसमें Chapter 3 के सारे Objective Questions है, इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों वन बाय वन हम क्वेश्चन देखते हैं और उसको करते हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन है धातु का पतले तार के रूप में खींचने की क्षमता को क्या कहते हैं। ठीक है, धातु से हम पतले तार बनाते हैं ना, जैसे हो गया आपका एल्युमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, इनके वायर खींचे जाते हैं ना, तो इसी खींचने की क्षमता को क्या कहा जाता है। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है आघातवर्धिता, तन्यता, लचीलापन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी तन्यता, राइट। चलिए नेक्स्ट प्रश्न करते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है, कुछ धातुओं को पीटकर पतली चादर बनाया जा सकता है, राइट। धातु को पीटकर, जैसे लोहे को पीटकर अन्य प्रकार की वस्तुएं, ठीक है, औजार बनाई जाती है ना, तो इस गुण धर्म को क्या कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आघातवर्धिता। ठीक है, ध्यान रहेगा, तन्यता जिससे तार खींची जा सकती है और जिसे पीटकर पतली चादर बनाई जा सके उसे आघातवर्धिता कहते हैं, राइट। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों, अगला प्रश्न है कि कुछ धातुएं कठोर सतह से टकराने पर आवाज़ उत्पन्न करते हैं, है ना। दोस्तों ये धातु का गुण होता है कि वो किसी भी अन्य धातु के साथ या कठोर सतह से टकराने पर आवाज़ उत्पन्न करते हैं, तो इस गुण धर्म को हम क्या कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी ध्वनिक, यानी कि सोनरस, राइट। नेक्स्ट प्रश्न करते हैं, सबसे अधिक तन्य धातु कौन है, यानी सबसे अधिक जिसको तानकर है ना और उसको वायर के रूप में चेंज किया जा सकता है, तो ऐसा कौन सा धातु है जो कि सबसे अधिक तन्य है। सारे धातु ये है ना, चांदी, एल्युमिनियम, तांबा और सोना। तो इनमें दोस्तों क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी सोना। ठीक है दोस्तों, सोना जो है सबसे अधिक तन्य धातु है और ये ऐसा तन्य धातु है कि मात्र एक ग्राम सोने से आप दो किलोमीटर लंबी, हाँ जी दो किलोमीटर लंबी वायर बना सकते हैं। चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनमें से कौन विद्युत का सर्वोत्तम सुचालक है। इसमें आप देखोगे सारे सुचालक ही है, है ना, क्योंकि सारे क्या है, मेटल है, धातु है, तो सब सुचालक है। लेकिन आपको बताना है कि सबसे अधिक सर्वोत्तम सुचालक कौन सा है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन है चांदी, तांबा, एल्युमिनियम और सोना। तो आंसर आपका क्या होना चाहिए, ऑप्शन ए चांदी, राइट। नेक्स्ट प्रश्न देखो दोस्तों, वही आ गया जो मैंने आपको बता दिया है कि एक ग्राम सोने से कितना लंबा तार बनाया जा सकता है, तो याद होगा दो किलोमीटर, राइट। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी दो किलोमीटर। नेक्स्ट प्रश्न है कि कमरे के ताप पर मरकरी धातु किस अवस्था में पाई जाती है। दोस्तों आपको मालूम है कि धातु सभी क्या होते हैं, ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, लेकिन मरकरी एक ऐसी धातु है जो कि कमरे के तापमान पर क्या होती है, द्रव अवस्था में पाई जाती है, राइट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में कौन एक चमकीला अधातु है? दोस्तों अधातु है और चमकीला है, तो आपको मालूम होगा कि वैसे तो धातु चमकीले होते हैं, है ना, चमकदार होते हैं, लेकिन अधातु भी है जो कि चमकदार होते हैं, और वो कौन सा धातु है? तो ऑप्शन आपके पास है कार्बन, फास्फोरस, ब्रोमीन और आयोडीन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी आयोडीन, है ना। आयोडीन क्या होता है? एक अधातु होते हुए भी क्या होता है? चमकीला होता है। नेक्स्ट प्रश्न, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ, है ना, प्राकृतिक रूप से जो बना हुआ पदार्थ है, ये नहीं कृत्रिम रूप से, प्राकृतिक रूप से जो पदार्थ बना हुआ है उसमें सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है लिथियम, हीरा, सोडियम और पोटेशियम। तो आपको मालूम होगा दोस्तों हीरा क्या होता है? सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है, राइट। नेक्स्ट प्रश्न करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन एक अधातु है, है ना। ये आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपको पहचान के बताना है कौन एक अधातु है, है ना। ऑप्शन है कार्बन, कैल्शियम, सोडियम और जिंक। तो आपको मालूम होगा दोस्तों कैल्शियम, सोडियम और जिंक क्या होते हैं? धातु होते हैं। हमारे पास एक ऑप्शन है कार्बन, जो कि क्या होता है? अधातु। तो इसका आंसर हो जाएगा option A carbon, right. Next प्रश्न करते हैं, लोहे के फ्राइंग पैन, ठीक है, लोहे का जो फ्राइंग पैन होता है उसको जंग से बचाव के लिए निम्न में से कौन सी विधि उपयुक्त है? ऑप्शन है ग्रीस लगाकर, पेंट लगाकर, जिंक की परत चढ़ाकर, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों फ्राइंग पैन है, ग्रीस लगाना बेटर नहीं है, है ना, जल जाएगा। पेंट लगाकर नहीं, तो हम क्या कर सकते हैं? जिंक की परत चढ़ा सकते हैं। ये तो ऑप्शन ऐसे ही नहीं होगा, क्योंकि ये दो ऑप्शन ऐसे ही नहीं हुए तो ये तो चौथा ऑप्शन भी नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, जिंक की परत चढ़ाकर, राइट। नेक्स्ट प्रश्न करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन धातु है जिसे चाकू से काटा जा सकता है, है ना। दोस्तों आपको मालूम है कि धातु क्या होते हैं? कठोर होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी धातु हैं जिनको आसानी से चाकू से भी काट सकते हैं। तो इनमें क्या है? सोडियम भी है और लिथियम भी है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये दोनों वाला, क्योंकि सोडियम और लिथियम इकलौता नहीं है, ये दोनों मिलकर जो होते हैं, सोडियम भी है और लिथियम भी है, जिसको चाकू से हम काट सकते हैं। तो इसका आंसर हम देंगे सी। दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि खाद्य पदार्थ के डिब्बों पर जिंक की बजाय टीन का लेप होता है, क्योंकि ऑप्शन पहला है कि टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील है। अभिक्रियाशील का मतलब सबसे अधिक अभिक्रिया करने वाला, राइट। दूसरा ऑप्शन है टीन की अपेक्षा जिंक महंगा होता है। तीसरा है कि टीन की अपेक्षा जिंक कम अभिक्रियाशील है। और चौथा ऑप्शन है कि टीन की अपेक्षा जिंक का गलनांक अधिक होता है। दोस्तों इसका आंसर आपका क्या होगा कि टीन की अपेक्षा जिंक जो होता है अधिक अभिक्रियाशील होता है। तो जो अधिक अभिक्रियाशील होगा उसको हम क्यों यूज़ करेंगे खाद्य पदार्थ के डिब्बों में? हम उसके जगह के लिए टीन का ही उपयोग करेंगे, है ना, क्योंकि टीन कम अभिक्रियाशील है, राइट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option A, right.
नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन एक उपधातु है, है ना? धातु, अधातु और उपधातु, ये तत्व के तीन प्रकार होते हैं। तो उपधातु दोस्तों किसे कहते हैं? ऐसे पदार्थ, ऐसे तत्व जिनके गुण धातु और अधातु दोनों के रूप में पाए जाते हैं, यानी दोनों के मध्य में पाए जाते हैं, तो उसको उपधातु कहते हैं, है ना। यानी एक टाइम पर वो धातु के रूप में भी कार्य कर सकता है और एक टाइम में उपधातु के रूप में भी कर सकता है। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है जिंक, कैल्शियम, जर्मेनियम, कार्बन। तो इसका आंसर हो जाएगा जर्मेनियम, क्योंकि कार्बन क्या है, एक अधातु है, और जिंक और कैल्शियम क्या है, धातु है, राइट। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। दोस्तों ये वाला भी प्रश्न क्या है कि निम्न में से कौन एक उपधातु है, इसमें भी आपको उपधातु की पहचान करनी है। ऑप्शन है लोहा, कॉपर, एंटीमनी और निकिल। तो इसका आंसर हो जाएगा एंटीमनी, ठीक है। एंटीमनी क्या है, एक उपधातु होता है, राइट, ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न, आई होप दोस्तों आपको ये सारे क्वेश्चन याद हो रहे होंगे और इसको अच्छे से याद कर लेना ताकि दोबारा याद करने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। और इस चैप्टर से इसके अलावा और कोई भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव के रूप में नहीं आएगा, चाहे किसी भी स्टेट का हो, किसी भी स्टेट के बोर्ड का एग्जाम हो, राइट। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में कौन आयनिक यौगिक है। और हाँ, इसको ध्यान रखना क्योंकि कंपटीशन में आगे चल के काम आएंगे, है ना। तो इसको अभी से याद कर लोगे तो आगे चल के किसी भी कंपटीशन की तैयारी करोगे तो आपको कोई समस्या नहीं आएगी, राइट। तो दोस्तों क्या है कि निम्न में कौन आयनिक यौगिक है। आयनिक यौगिक के बारे में मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इस चैप्टर के जितने भी प्रीवियस क्वेश्चंस मैंने इंपॉर्टेंट कराए हैं उसमें से आयनिक यौगिक के बारे में बता चुका हूँ। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाए, कैल्शियम क्लोराइड, ठीक है, सी एस सी एल टू, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा सी। दोस्तों ये वाला प्रश्न है कि शीशा यानी जिसको लेड कहते हैं और टीन, इन दोनों को मिलाकर कौन सी मिश्र धातु का निर्माण होता है। आपके पास ऑप्शन है सोल्डर, स्टील, गन मेटल और पीतल। तो आपका आंसर क्या होगा, सोल्डर वायर, है ना। सोल्डर का जो है मिश्र धातु का निर्माण, सोल्डर एक मिश्र धातु है, वैसे इस चारों ऑप्शन मिश्र धातु ही है, लेकिन सोल्डर एक ऐसा मिश्र धातु है जिसका निर्माण किससे होता है, सीसा और टीन के मिश्रण से, राइट। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन अधिक अभिक्रियाशील धातु है, है ना। कौन अधिक, मतलब वैसे तो सारे अभिक्रियाशील धातु है, लेकिन इसमें इन चारों में से कौन ऐसा धातु है जो कि अधिक अभिक्रियाशील है। आपके पास है ऑप्शन सोडियम, मरकरी, ठीक है, ये हो गया आपका सोना और ये हो गया चांदी, है ना। तो आपके पास चार ऑप्शन है, सोडियम, मरकरी, सोना और चांदी। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सोडियम, ठीक है। अगर इसके जगह पे पोटेशियम ऑप्शन होता है तो सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कौन सा होता है, पोटेशियम। फिलहाल में यहाँ पर जो चार ऑप्शन है उसके लिए आंसर क्या हो जाएगा, सोडियम, ए, राइट। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है। देखो आ गया हमारे पास क्वेश्चन, यहाँ पर जो है सोडियम नहीं होगा, ये ध्यान रखना। यहाँ पर सबसे अधिक अभिक्रियाशील की अगर बातें आएंगी, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, पोटेशियम। पोटेशियम के बाद आता है सोडियम का नंबर, राइट। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में कार्बन एक क्या है, है ना। कार्बन मतलब धातु है, अधातु है, उपधातु है, इनमें से कोई नहीं, तो ये तो हो ही नहीं सकता है ना। या तो धातु होगा, अधातु होगा, उपधातु होगा, यही हो सकता है। दोस्तों धातु तो नहीं है, है ना, धातु नहीं है और उपधातु भी नहीं है, ठीक है। तो ये किसके श्रेणी में आता है, अधातु के रूप में, ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है कि धातु के ऑक्साइड सामान्यतः होते हैं। तो दोस्तों धातु के ऑक्साइड सामान्यतः आपको याद रखना होगा क्षारकीय होते हैं, और अगर अधातु के ऑक्साइड होते हैं तो अम्लीय होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, धातु के ऑक्साइड सामान्यतः क्या होते हैं, क्षारकीय होते हैं, राइट। नेक्स्ट प्रश्न, सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण सामान्यतः किस विधि द्वारा किया जाता है। दोस्तों ये भी क्वेश्चन मैंने करवा दिया है। तो इसके ऑप्शन है आपके पास हाथ से चुनकर, निक्षालन विधि द्वारा, निस्तान विधि द्वारा या फिर फेन प्लावन विधि द्वारा। तो आपको मैंने बताया था कि सल्फाइड अयस्कों को फेन प्लावन विधि द्वारा सांद्रित किया जाता है, यानी कि उसका निष्कर्षण किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों, क्वेश्चन है कि किस धातु का मुख्य अयस्क बॉक्साइट होता है, राइट। तो बॉक्साइट किसका अयस्क होता है, आपके पास ऑप्शन है लोहा, हेमेटाइट होता है ना, कैल्शियम, सोडियम, एल्युमिनियम। तो दोस्तों एल्युमिनियम जो होता है इसका, ठीक है, एल्युमिनियम का अयस्क का नाम क्या है, बॉक्साइट, राइट। तो इसको ध्यान रखना, ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से किस धातु का गलनांक सबसे कम है। दोस्तों आई होप ये सारे क्वेश्चन के आंसर आप आसानी से कर पा रहे होंगे अगर आपने शुरू से इस चैप्टर के सारे वीडियोस देखे होंगे तो, राइट। दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न ये हमारा कि निम्न में से किस धातु का गलनांक सबसे कम होता है। हमारे पास ऑप्शन है एल्युमिनियम, सोडियम, आयरन यानी लोहा और कॉपर। तो आपको मालूम होगा कि सोडियम जो होता है मुलायम होता है, है ना। तो जाहिर सी बात है मुलायम जो कठोर पदार्थ होते हैं उनका गलनांक भी क्या होता है, अधिक होता है। यहाँ सबसे मुलायम सोडियम है तो इसलिए इसका गलनांक क्या होगा, सबसे कम होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राइट। नेक्स्ट प्रश्न, अमलगम जो कि मिश्र धातु है, है ना, जिसमें निम्न में से एक धातु हमेशा रहता है। अमलगम का मिश्र धातु जब तैयार किया जाता है तो इनमें से कौन ऐसा धातु है जो कि ज़रूर होना ही चाहिए। ऑप्शन आपके पास है एच जी यानी mercury, A U copper, A U जो होता है, ठीक है, सोना, ए जी चांदी होता है और कॉपर, ठीक है। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा मरकरी, ठीक है। जो मरकरी होता है, एच जी होता है, ठीक है, वो अमलगम में जब निर्माण किया जाता है तो ज़रूर होना चाहिए, राइट। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन अति ज्वलनशील है, ठीक है। ज्वलनशील तो इसमें जो भी है ये देखो ज्वलनशील है, ये भी है, ये भी है, है ना, लेकिन इसमें अति ज्वलनशील आपको बताना है। साधारण नमक आई थिंक ज्वलनशील नहीं होता, लेकिन बाकी जो है लाल फास्फोरस, श्वेत फास्फोरस और प्लास्टिक गंधक, ये सारे जो है ज्वलनशील है। लेकिन सबसे अधिक ज्वलनशील क्या होता है? श्वेत फास्फोरस, राइट। इसको ध्यान रखना। पहले माचिस में श्वेत फास्फोरस का यूज़ होता था, लेकिन क्योंकि ज़्यादा ही खतरनाक होता था इसलिए लाल फास्फोरस का माचिस की तिल्ली बनाने में यूज़ किया जाता है, राइट। और दोस्तों जो माचिस जो जिस पर हम माचिस की तिल्ली रगड़ते हैं, है ना, उसके परत को किससे बनाया जाता है? तो आपको ध्यान रखना होगा कि उसमें लाल फास्फोरस और लेड यानी कि सीसा मिलाया जाता है, राइट। नेक्स्ट प्रश्न है कि लोहे के निष्कर्षण के समय चूना पत्थर, लोहे के निष्कर्षण जब लोहे का शुद्धिकरण किया जाता है अयस्कों के द्वारा, मतलब अयस्कों से, तो लोहे के निष्कर्षण के समय चूना पत्थर कैल्शियम सिलिकेट एक यौगिक बनाता है, तो इस यौगिक को क्या कहते हैं? ऑप्शन है द्रावक, प्रगलन, धातुमल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा धातुमल, ठीक है। याद रखना कि लोहे के निष्कर्षण के समय चूना पत्थर कैल्शियम सिलिकेट के एक यौगिक बनाता है, तो इस यौगिक को हम धातुमल कहते हैं, ऑप्शन सी। दोस्तों अगला प्रश्न है कि धातुओं की प्रकृति होती है, तो याद रखना दोस्तों धातु की प्रकृति धनात्मक होती है, राइट, और अधातु की ऋणात्मक होती है। और जो उपधातु होते हैं ना, उनका धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है, ठीक है, या फिर न्यूट्रल भी हो सकता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। वैसे ही धातु का क्वेश्चन है तो धातु क्या होते हैं, उनकी प्रकृति विद्युत धनात्मक होती है। और उदासीन किसके होते हैं? देखो पहले देखो धातु जो होते हैं विद्युत के धनात्मक क्यों होते हैं। आपने देखा होगा सोडियम पे जो होता है एन ए होता है ना सूत्र, और इस पर एक प्लस लगा होता है। और ये प्लस क्यों होता है? क्योंकि धातु जो होते हैं ना वो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं, और इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं तभी तो विद्युत का धनात्मक हो जाते हैं। और जो इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करते हैं, जैसे क्लोरीन हो गया, क्लोरीन इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करता है, इसलिए क्या होता है, विद्युत ऋणात्मक होता है, ठीक है। इसके अलावा अक्रिय गैस के बारे में आपने नाम सुना होगा, जैसे हीलियम हो गया, नियॉन हो गया, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, अक्रिय गैस होते हैं। तो इस पर क्या होता है, ये न्यूट्रल होते हैं, ना तो ये धनात्मक होते हैं और ना ही ऋणात्मक होते हैं, क्योंकि इनके जो बाहरी कक्षा होता है ना पूर्ण रूप से भरा होता है, ना तो इन्हें त्यागने की जरूरत होती है और ना ही ग्रहण करने की। तो ये सब आप ध्यान रखना। धातु की प्रकृति क्या होती है, विद्युत धनात्मक। अगर यही क्वेश्चन आ जाता अधातु की प्रकृति क्या होती है, तो विद्युत ऋणात्मक इसका आंसर हो जाता है, राइट। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट प्रश्न है कि रॉयल जल, जिसे क्या कहते हैं, एकार्जीय, ठीक है, भी कहते हैं, इसमें किस अनुपात में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और सांद्र नाइट्रिक अम्ल मिलाया जाता है? दोस्तों इसको जो है अम्लराज भी कहा जाता है। तो अम्लराज बनाने के लिए यानी रॉयल जल बनाने के लिए हाइड्रोक्लोरिक, जो कि सांद्र हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, है ना, अम्ल, और सांद्र नाइट्रिक अम्ल को किस अनुपात में मिलाया जाना चाहिए? तो इसका आंसर ध्यान रखना दोस्तों, तीन अनुपात एक, यानी तीन भाग सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तो एक भाग सांद्र नाइट्रिक अम्ल मिलाकर रॉयल जल बनाया जाता है, राइट, ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है कि एल्युमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ठीक है, एल्युमिनियम, एल्युमिनियम धातु पर एक मोटी ऑक्साइड की परत बनाई जाती है, तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? एनोडीकरण, कैथोडीकरण, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा एनोडीकरण, ठीक है, ऑप्शन ए एनोडीकरण, राइट। नेक्स्ट प्रश्न, अभिक्रियाशीलता के क्रम में कौन सही है? यहाँ पर घटते क्रम में अभिक्रियाशीलता के क्रम में लगाए गए हैं। पहला ऑप्शन है एल्युमिनियम, फिर मैग्नीशियम, फिर जिंक, फिर आयरन। दूसरा ऑप्शन में जिंक, एल्युमिनियम, मैग्नीशियम, आयरन। तीसरा ऑप्शन है मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, जिंक और आयरन। और चौथा ऑप्शन है आयरन, जिंक, एल्युमिनियम, मैग्नीशियम। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा मैग्नीशियम, उसके बाद एल्युमिनियम, फिर जिंक, फिर आयरन, राइट। यानी हम कह सकते हैं कि इस ऑप्शन में जो है मैग्नीशियम सबसे अधिक अभिक्रियाशील है और इन चार जो धातु हैं इनमें लोहा जो है वो सबसे कम अभिक्रियाशील है, राइट। इसी ऑप्शन में, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि संपूर्ण एलिमेंट में, ठीक है। चलो नेक्स्ट प्रश्न है कि सोडियम की परमाणु संख्या कितनी होती है? नाइन्थ क्लास में आपने अच्छे से पढ़ा होगा, है ना, तत्वों के परमाणु संख्या याद होनी चाहिए, बहुत ज़रूरी होता है। तो सोडियम की परमाणु संख्या ग्यारह होता है, है ना, इसको याद रखना। तेरह किसका होता है? एल्युमिनियम का, है ना। अठारह किसका होता है? आर्गन का। और बारह किसका होता है? आपका मैग्नीशियम का, राइट, ध्यान रखना। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है कि पोटेशियम की परमाणु संख्या कितनी होती है? पोटेशियम के किस कितनी होती है? उन्नीस। बीस किसकी होती है? कैल्शियम की। बारह किसकी होती है? मैग्नीशियम की। अठारह किसकी होती है? आर्गन की, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी उन्नीस। पोटेशियम की परमाणु संख्या कितनी होती है? उन्नीस। नेक्स्ट प्रश्न, आयनिक यौगिक सोडियम क्लोराइड NaCl का गलनांक निम्न में से कितना होता है, है ना। आपको मालूम होगा दोस्तों कि आयनिक यौगिक का गलनांक जो होता है बहुत अधिक होता है। तो इसमें आपको ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि कितना होता है इस सोडियम क्लोराइड के लिए, ठीक है। तो सोडियम क्लोराइड का जो होता है ये एक हज़ार चौहत्तर केल्विन होता है, ठीक है। तो इसके लिए आंसर याद रखना ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, कार्बोनेट अयस्क को सीमित वायु में अधिक ताप पर गर्म करने से यह ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, तो इस क्रिया को क्या कहते हैं, है ना। इसके बारे में मैंने आपको क्वेश्चन करा दिया है। आपके पास ऑप्शन है भर्जन, निस्तापन, ऑक्सीकरण और करण। तो दोस्तों यहाँ पे देखना, ध्यान रखना, सीमित वायु है, ठीक है। तो सीमित वायु में अधिक तापमान पर जब गर्म किया जाता है कार्बोनेट अयस्क को, तो ये क्या प्रक्रिया कहलाता है? निस्तापन, ठीक है। ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा निस्तापन। और असीमित मात्रा में होता है तो क्या हो जाता है? भर्जन, राइट। नेक्स्ट प्रश्न है कि सल्फाइड अयस्क को वायु की उपस्थिति में, है ना, वायु की उपस्थिति में अधिक ताप पर गर्म करने से यह ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? भर्जन, ठीक है। वहाँ पर था कार्बोनेट अयस्क और उसको कर रहे थे सीमित वायु, ठीक है, सीमित वायु की उपस्थिति में अधिक ताप पर गर्म कर रहे थे। यहाँ पर होता है सल्फाइड अयस्क और सल्फाइड अयस्क को वायु की उपस्थिति में गर्म किया जाता है, जिस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? भर्जन कहते हैं, और ये ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, है ना। जैसे जिंक सल्फेट हो गया, इसको वायु की उपस्थिति में गर्म करते हैं तो जिंक ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, है ना। तो सल्फाइड अयस्क को भर्जन विधि द्वारा ऑक्साइड में परिवर्तित करते हैं और कार्बोनेट अयस्क को निस्तापन विधि द्वारा। तो ये ध्यान रखना, इस इस क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, लंबे समय तक आर्द्र वायु में रहने पर लोहे पर भूरे रंग की पतली परत चढ़ जाती है, जिसे क्या कहते हैं? सबको मालूम होगा, है ना, जंग लगना। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, जंग लगना। लोहे में जंग लग जाता है जब वो नमी, आर्द्र वायु या पानी में रहता है तो, राइट। नेक्स्ट प्रश्न है कि अयस्कों से धातु का निष्कर्षण तथा उसका परिष्करण कर उपयोगी बनाने के प्रक्रम को क्या कहते हैं, है ना। जो ज़मीन से प्राप्त अयस्क होते हैं वो शुद्ध रूप में नहीं होते हैं, उनसे शुद्ध धातु प्राप्त करने के लिए उनको क्या किया जाता है, उनको निष्कर्षित किया जाता है। ठीक है, तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इस प्रक्रिया को दोस्तों क्या कहते हैं? धातुक्रम। ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, धातुक्रम। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से पीतल क्या होता है? ठीक है, पीतल, पीतल का बर्तन आपने देखा होगा, तो ये पीतल होता क्या है? धातु होता है, अधातु होता है, उपधातु होता है या मिश्र धातु होता है? पीतल क्या होता है? एक मिश्र धातु होता है, राइट। ये हो जाएगा आपका आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता, ऑक्सीजन से अभिक्रिया ही नहीं करता। ठीक है, ऑप्शन है तांबा, जिंक, पोटेशियम, सोना। तो सोना जो है अभिक्रिया नहीं करता, इसी वजह से तो सोने की ज्वेलरी जो है कभी देखे हो ना फीकी नहीं पड़ती, हमेशा चमकता रहता है, क्योंकि सोना ऑक्सीजन से अभिक्रिया ही नहीं करता तो उसका कलर चेंज नहीं होता। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। क्वेश्चन ये आ सकता है आपके एग्जाम में कि सोने की ज्वेलरी क्यों बनाई जाती है। ठीक है, तो इसका जो मेन रीज़न यही हो सकता है कि वो संसारित नहीं होता, किसी और पदार्थ से आसानी से अभिक्रिया नहीं करता, राइट। और ख़ास तौर से ऑक्सीजन से, पानी से अभिक्रिया नहीं, जल से अभिक्रिया नहीं करता, है ना। तो इस वजह से सोने की ज्वेलरी बनाई जाती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, जो कि ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता, राइट। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? एक धातु भी होता है जो कि क्या होता है? पारा। पारा जो होता है वो धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव होता है, लेकिन आपको क्या बताना है? अधातु। ठीक है, तो अधातु में आपका आंसर आ जाएगा ब्रोमीन। ठीक है, याद रहेगा, अगर धातु पूछा जाता तो आप पारा बताते, अधातु पूछा जा रहा है कमरे ताप पर द्रव होता है तो ब्रोमीन है। बाकी तांबा एल्युमिनियम तो आपको मालूम है धातु है, क्वेश्चन तो अधातु का है, ऐसे भी आप देख सकते हो, है ना। तो ब्रोमीन इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से किसे चाकू से काटा जा सकता है, राइट, चाकू से आसानी से।
ऑप्शन है लिथियम, कैल्शियम, कॉपर और आयरन। तो इसके बारे में भी मैंने बता रखा है आपको कि चाकू से जो है सोडियम को, लिथियम को आसानी से काटा जा सकता है क्योंकि मुलायम होते हैं। वैसे तो धातु कठोर होते हैं लेकिन ये मुलायम होते हैं जिसको आसानी से चाकू से ही काटा जा सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लिथियम। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन एल्युमिनियम का मिश्र धातु है? ठीक है, एल्युमिनियम का मिश्र धातु यानी एल्युमिनियम से बनाया हुआ मिश्र धातु कौन सा है? आपके पास ऑप्शन है मैग्नेलियम, जर्मन सिल्वर, पीतल और कांसा। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना होगा मैग्नेलियम जो है वो एल्युमिनियम के द्वारा बनाया जाता है जो कि एक मिश्र धातु है। कौन? मैग्नेलियम। वैसे सारे मिश्र धातु है, राइट। दोस्तों क्वेश्चन है कि सोना निम्नलिखित में से किस द्रव में घुल जाता है? राइट। ऑप्शन है अम्लराज में, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में, सांद्र नाइट्रिक अम्ल में और इनमें सभी में। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा सांद्र नाइट्रिक अम्ल। ठीक है, सोना जो है सांद्र नाइट्रिक अम्ल में घुल जाता है यानी कि अभिक्रिया कर लेता है। तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा, राइट। आई होप आपको याद हो रहा होगा। ठीक है, इसको याद करते चलना, इसको एक दो बार देख लोगे वीडियो तो अच्छे से याद हो जाएगा। यही सब क्वेश्चन आते हैं इस चैप्टर से, अगर ऑब्जेक्टिव आते हैं तो ठीक है, बाकी इसके अलावा कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बाहर से नहीं आएंगे, राइट। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है कि साधारण गंधक का आणविक सूत्र क्या होता है? ठीक है, साधारण गंधक यानी सल्फर का आणविक सूत्र क्या होता है? आपके पास ऑप्शन है S, S two, S eight, S four. ध्यान रखना आणविक सूत्र पूछा जा रहा है, रासायनिक सूत्र नहीं। रासायनिक सूत्र होता फिर तो इस सल्फर का एस हो जाता है, है ना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एस एट। ठीक है, एस एट होता है जो कि साधारण गंधक का आणविक सूत्र होता है। जैसे हाइड्रोजन का आणविक सूत्र आपसे पूछा जाए तो क्या होगा? एच टू होता है। ठीक है, तो ऐसी ऐसी ये भी है, नाइट्रोजन का थ्री होता है आणविक, एन थ्री हो जाएगा आणविक सूत्र, है ना। ऑक्सीजन ओ टू होता है। तो इस तरीके से ये ध्यान रखना, साधारण गंधक का क्या होता है? एस एट होता है। नेक्स्ट प्रश्न, फास्फोरस का आणविक सूत्र क्या होता है? फास्फोरस की यहाँ बात आ रही है, फास्फोरस का अगर रासायनिक सूत्र पूछा जाए तो पी होगा, लेकिन आणविक सूत्र पूछा जा रहा है, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा? पी फोर, ऑप्शन सी हो जाएगा पी फोर। दोस्तों प्रश्न है कि सिलिका क्या है? धातु, अधातु, उपधातु, इनमें से कोई नहीं। तो आप क्या आंसर करोगे? उपधातु या धातु या अधातु? तो दोस्तों सिलिका है, ध्यान रखना, सिलिकॉन नहीं है। और सिलिका दोस्तों क्या होता है? सिलिकॉन का एक अयस्क होता है, ये ध्यान रखना। तो सिलिका इनमें से कोई भी नहीं है, ना तो धातु है, ना अधातु है, ना उपधातु है। ये क्या है? एक अयस्क है, यानी इनमें से कोई नहीं ऑप्शन होगा, राइट, ऑप्शन डी। ठीक है, आप ध्यान रखना, सिलिका क्या होता है? सिलिकॉन का एक अयस्क होता है जिसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? S I O two, right, याद रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, वल्कनीकरण की प्रक्रिया में प्राकृतिक रबड़ के साथ निम्नलिखित में क्या मिलाया जाता है? ठीक है, वल्कनीकरण की प्रक्रिया में जो प्राकृतिक रबर होते हैं उसके साथ क्या मिलाया जाता है? ऑप्शन है फास्फोरस, साधारण नमक, साधारण गंधक या क्लोरीन। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? साधारण गंधक। ठीक है, साधारण गंधक जो होता है जब वल्कनीकरण की प्रक्रिया की जाती है तो प्राकृतिक रबर के साथ मिलाया जाता है, राइट। दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन आयनिक यौगिक का गुण है? दोस्तों आपको आयनिक यौगिक के बारे में और इसके गुण के बारे में मैंने अच्छे से पढ़ा दिया है, समझा दिया है, आई होप आपको याद होगा। तो दोस्तों उसमें क्या है कि आपके पास ऑप्शन है कि इनका गलनांक उच्च होता है, बिल्कुल सही है। इनका क्वथनांक अधिक होता है, बिल्कुल सही है। ये प्राय जल में घुलनशील होते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। यानी कि क्या होगा, इनमें सभी जो होंगे आयनिक यौगिक के गुण होते हैं, राइट। नेक्स्ट प्रश्न, व्यावसायिक स्तर पर एल्युमिनियम धातु का निष्कर्षण किस अयस्क से किया जाता है? ठीक है, एल्युमिनियम धातु का निष्कर्षण यानी शुद्धिकरण किस अयस्क से किया जाता है? आपके पास ऑप्शन है क्रायोलाइट, बॉक्साइट, कोरंडम और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको मालूम होगा कि सबसे ज़्यादा जो है व्यावसायिक स्तर पर एल्युमिनियम धातु का निष्कर्षण बॉक्साइट अयस्क से किया जाता है। ठीक है, ये आपको इंपॉर्टेंट मैंने मार्क भी करवाया था उस टाइम में जब मैंने धातुओं के अयस्क के बारे में बताया था तो। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, किसी तत्व के गुणधर्म का दो या दो से अधिक विभिन्न रूपों में प्रस्तुतिकरण क्या कहलाती है, है ना। किसी तत्व के गुणधर्म को दो या दो से अधिक विभिन्न रूपों में प्रस्तुतिकरण क्या कहलाती है? अपरूपता, समवायता, उभयधर्मिता या समरूपता। तो दोस्तों अपरूपता होती है, है ना। आपने देखा होगा कार्बन के अपरूप होते हैं हीरा और ग्रेफाइट, है ना। इस तरीके से बहुत ऐसे तत्व हैं जिनके अपरूप होते हैं। तो ये जो गुण धर्म होते हैं जो कि एक ही तत्व होते हैं लेकिन उनके दो या दो से अधिक गुण होते हैं, ठीक है, अलग अलग रूप में होते हैं। जैसा अभी मैंने बताया कि कार्बन के दो अपरूप हीरा और ग्रेफाइट है, है ना। तो ग्रेफाइट क्या होता है? विद्युत का सुचालक होता है, जबकि हीरा क्या होता है? विद्युत का कुचालक होता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अपरूपता, राइट। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन कार्बन का अपरूप है? तो अभी मैंने आपको बताया कि कार्बन का अपरूप क्या होता है, हीरा होता है और ग्रेफाइट दोनों होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, दोनों जो होते हैं कार्बन के अपरूप ही होते हैं, राइट। दोस्तों प्रश्न है कि लोहा एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर किस धातु की पतली परत चढ़ाई जाती है? तो ऑप्शन है आपके सामने तांबा, चांदी, सोना और जिंक। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? जिंक। लोहे एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उस पर जिंक की परत चढ़ाई जाती है ना, जिस अभिक्रिया जिस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, गैल्वेनाइजेशन या फिर जास्तीकरण कहते हैं, राइट। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न करते हैं, विद्युत अपघटनी परिष्करण में अशुद्ध धातु को बनाया जाता है, ठीक है। विद्युत परिष्करण विधि, ठीक है, इसमें विद्युत अपघटनी परिष्करण विधि में अशुद्ध धातु किसको बनाया जाता है? तो इसका आपको मालूम होगा आंसर। इसका आंसर क्या होता है? एनोड को, ठीक है। अशुद्ध धातु को एनोड बनाया जाता है और शुद्ध धातु को कैथोड बनाया जाता है, आपको याद होगा, राइट। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा कि विद्युत अपघटनी परिष्करण में अशुद्ध धातु को एनोड बनाया जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि जब मैग्नीशियम रिबन या फीता को जलाया जाता है तो उत्पन्न आग की लौ होती है, है ना, आ, किस कलर की होती है? आपने ये क्वेश्चन तो बहुत बार पढ़ा होगा कि मैग्नीशियम रिबन को जलाने पर, है ना, तो वही बताना है कि अब आपको बताना है कि लौ कौन सी कलर की होती है, पीली होती है, नीली होती है, चमकीली उजली होती है या फिर लाल होता है। मैग्नीशियम रिबन या फीता को जब जलाया जाता है तो जो आग की लौ होती है वो क्या होती है, चमकीली उजला होता है, है ना, उजली कह सकते हो, उजला, ठीक है। इस तरीके से ऑप्शन था दोस्तों, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, राइट, चमकीली उजला होती है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि अपने शुद्ध रूप में धातु की सतह होती है, शुद्ध रूप में यानी धातु बिल्कुल प्योर है तो उसकी सतह जो लेयर है उसके ऊपरी लेयर वो किस प्रकार की होती है, चमकदार होती है, काला होता है, खुरदुरी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ध्यान रखना खुरदुरी होती है, रूखापन होती है। अगर शुद्ध रूप में अगर धातु जो होता है वो क्या होता है, चिकनी नहीं होती, खुरदुरी होती है, या ध्यान रखना, ठीक है। इसका ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट, कांसा एक मिश्र धातु है, ठीक है, कांसा कॉपर और एसएन को मिलाकर बनाया जाता है, है ना, जिसमें मिश्रण होता है। तो अभी बता ही दिया कॉपर और एसएन यानी टीन का मिश्र धातु होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोनों, राइट। नेक्स्ट प्रश्न है कि लोहे को कठोर बनाने के लिए निम्न में से क्या मिलाया जाता है। दोस्तों आपको मालूम होगा कि लोहे जो होता है अगर शुद्ध रूप में लोहा होता है आप उसको आसानी से तोड़ सकते हो, राइट। तो उसको कठोर बनाने के लिए क्या किया जाता है कि उसमें कार्बन मिलाया जाता है, ठीक है। कार्बन मिलाने की वजह से लोहे थोड़ा सा देखते हो कि लोहे की वस्तुएं हल्की सी कालापन आ जाती है, तो लोहे में कार्बन मिलाया जाता है जिससे वो क्या हो जाता है, कठोर बन जाता है, राइट। दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि कॉपर आर्द्र कार्बन, ठीक है, कॉपर जो होता है आर्द्र कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करके कॉपर कार्बोनेट बनाता है तो ये किस रंग का हो जाता है। आपको मालूम है दोस्तों जिस प्रकार से लोहे में जंग लगता है उस तरीके से कॉपर का भी कलर क्या होता है, बदल जाता है, ठीक है। कब? जब कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया कर लेता है तो, क्योंकि कॉपर कार्बोनेट बनाता है तो इसके कलर क्या हो जाते हैं, ऑप्शन है हरा, लाल, काला या भूरा। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, हरा हो जाएगा, ठीक है। कॉपर क्या होता है, हरा हो जाता है, ठीक है, इसको याद रखना। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा अंतिम प्रश्न। आपने जितने भी क्वेश्चन के सही सही आंसर दिए होंगे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। तो दोस्तों इसी तरीके से हम आगे भी प्रश्न कंटिन्यू करेंगे। अब अगली क्लास में फिर से मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ। चैप्टर 4 होगा साइंस का। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद।